नमस्कार दोस्तों जानिय कैसे में आपका स्वागत है इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्त संबंदि जानकारे लेकर आते हैं अगर आपने हमारा चैनल जानिय कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुर्पया सब्सक्राइब करें जिससे कि आप हमारे आने वाले वीडियोज देख सकते हैं दोस्तों सब्सक्रिप्शन बटन के पास एक नोटिफिकेशन बेल होगी उस पर आप ट्लिक कीजिए जिससे के आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होगी आज मैं आपके लिए जो महतुपुन टॉपिक लेकर आया हूँ वो है साबुदाने के फायदे जिहां दोस्तों सफेद मोतियों की तरह दिखने वाला छोटे आकार का साबुदाना रत उपवास में प्रमे कुरूप से खाया जाता है वैसे तो इसका प्रयोग केवल फलाहर के तोर पर किया जाता है लेकिन इसके गुनों से अभी तक कई लोग अंजानी है अगर आप भी नहीं जानते इसके गुनों के बारे में तो हमारा यहाँ पुरा वीडियो देखते रहिए पहला गर्मी पर नियंत्रण एक शोट के अनुसाल साबुदाना आपको तरो ताज़ा रखने में मदद करता है पुरी से चाविल के साथ प्रयोग किया जाने पर यह शरी में बढ़ने वाली गर्मी को कम कर देता है दस्त लगने पर जब किसी कारण से पेट खराब होने यह दस्त अतिसार की समस्या होती है तो ऐसे में बगेर दूट डाले साबुदानी की बनी हुई खेर बहुत अत्सरकार्यक होती है और तुरंत आराम देती है ब्लड प्रेशर साबुदानी में पाया जाने वाला पोटेशियम रखतसंचार को बहतर करे और उसे नियंत्रित करता है जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है इसके अलावा यह मास पेशों के लिए भी फायदे मन्द है पेट की समस्या पेट में किसी भी प्रकार की समस्या होने पर साबुदाना खाना काफिल लाब दायक से दोता है और यह पाचन करिया को भी ठीक कर ग्यास अपच अधी समस्याओं में लाब देता है एनरजी साबुदाना कर्बोहेट्रेट्स का अच्छा सोर्स होता है जो शरीर में तुरंत और आवश्यक उर्ज़ा देने में बहत सहायक होता है गर्ब के समय साबुदानी में पाये जाने वाला फोलिक एसीड और विटेमिन बी कॉंपलेक्स गर्ब आउस्ता के समय गर्ब में पल रही शिशु के विकास को सायक होता है हड्डिया बने मजबूत साबुदानी में केल्शियम आयरन विटेमिन के भरपूर मात्रा में पाये जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाये रखता है और आवश्यक लचले पन के लिए बहुत फायदे मन दोता है आटवा वजन जिन लोगों में इटिंग डिसॉर्डर की समस्य होती है उनके लिए वजन आसनी से नहीं बढ़ पाता ऐसे में साबुदाना एक बहतर विकल्प होता है जो उसका वजन बढ़ाने में सायक है थकान साबुदाना खाने से थकान कम होती है या थकान कम कर शरिर में आवशक पूर्जा किस तर को बनाय रखने में मदद करता है तवच्चा साबुदाने का फेस मार्क बना कर लगाने से चेहरे पर कसाव आता है और जूरिया भी कम होती है यह तवच्चा में कसाव बनाय रखने के लिए भी फायदे मंद है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना न भूले किसी भी मदद अत्वा सुजाओ के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते है दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल जानिये कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में दिये गए गोलाकार लोगों पर आप क्लिक करके अमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते है